तो दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHI UPAY में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, पीपल को हिंदू धर्म में पवित्र माना गया है और इसकी पूजा करने से कई प्रकार के लाभ होते हैं। कहते हैं पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी साक्षात यहाँ पर पीपल की जड़ में आती हैं और निवास करती हैं कुछ समय के लिए। कहते हैं यदि हम पीपल के कुछ उपाय कर लेते हैं पूर्णमासी पर तो हमें विशेष फल की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार पीपल में कई देवी देवताओं का वास होता है। शनि महाराज भी इस दिन पीपल में निवास करते हैं और इससे पीपल को जल देने और दीप दिखाने से शनि दोष दूर होने लगते हैं। पीपल की पूजा के भी कुछ नियम होते हैं। सप्ताह का एक दिन ऐसा होता है जिसमें पीपल के मतलब पूजा करने से जो है नुकसान भी हो सकता है। वो होता है रविवार का दिन। आपको रविवार के दिन कभी भी पीपल की पूजा नहीं करनी चाहिए, उसके स्पर्श से आपका दुर्भाग्य भी बढ़ सकता है। तो आपको रविवार के दिन आपको बचना चाहिए। आप जो पीपल की पूजा करते हैं या तो शनिवार को कर सकते हैं या फिर पूर्णमासी के दिन कर सकते हैं। याद रखें रविवार की पूर्णमासी ना हो। अगर रविवार की पूर्णमासी है तो आप दूर से ही आप दिया लगा सकते हैं, जल वगैरह आपको नहीं लगाना करना है और ना ही छूना है। पीपल के वृक्ष में दिन के समय जो होता है वो माँ लक्ष्मी निवास करती हैं, जबकि पीपल में रात के समय लक्ष्मी की बहन अलक्ष्मी का वास होता है। रविवार के दिन पीपल में किसी देवी देवता का वास नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, जो संध्या टाइम होता है छः से आठ बजे तक का बीच, इस समय आप पूजा कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी का निवास होता है। इसके अलावा जो बाद में पूजा होती है रात को नौ बजे, तब अलक्ष्मी इसके अंदर निवास करती हैं। तो रात को कभी भी आपको पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। छः से अगर आपको करनी है पूजा शनिवार या कभी भी करनी है, छः से आठ के बीच पूजा कर लेनी चाहिए। इसके बाद अलक्ष्मी इसमें निवास करती हैं। तो दोस्तों, जो पूर्णमासी का दिन होता है माँ लक्ष्मी को बेहद प्रिय होता है। इसमें माँ लक्ष्मी साक्षात निवास करती हैं। दोस्तों, एक बात और, ऐसी धार्मिक मान्यता है कि जब भी पीपल की पूजा करें तो पीपल के सामने दीप जलाएं, तो कभी भी ऊपर की ओर नहीं आपको देखना है। इसके पीछे का तर्क भी है दोस्तों, पीपल के जो तना होता है, जड़ होती है, उसमें दिव्य शक्ति का वास होता है और जबकि जो उपली ऊपरी हिस्सा जो होता है उसमें असुरी शक्ति का वास होता है। तो कभी भी आप जब भी पीपल के वृक्ष की पूजा करें कभी भी आपको ऊपर नहीं देखना है, सिर्फ जड़ में ही आपको देखना है। ये बहुत ही अचूक चीज़ें होती हैं, कोई आपको नहीं बताने का है, लेकिन ये जो मैं कह रही हूँ आपको बिल्कुल सही बातें हैं। ज़रूर ध्यान से जब भी आप पीपल की पूजा करें इन बातों का विशेषकर ध्यान रखें। आठ बजे से अगर आप पहले पहले कर लेंगे पूजा तो अच्छी है, आठ बजे के बाद पूजा आपकी मान्य नहीं होती है पीपल पे, क्योंकि जो रात में जो होती हैं वो शक्तियाँ बढ़ने लगती हैं। जो नेगेटिविटी शक्तियां हैं वो पीपल पर ज़्यादा बढ़ने लगती हैं। तो इस तरह से आपको पहले ही पूजा करने लेनी चाहिए। दोस्तों, पीपल के पेड़ में सभी देवी देवताओं का वास होता है, इस वजह से इसको काटना भी शुभ नहीं माना जाता है। जैसे घर में उग जाता है, कभी इसको काटना नहीं चाहिए, कटवा दें आप किसी से। और रविवार के दिन तो बिल्कुल भी नहीं काटना चाहिए। जब भी पेड़ काटें तो माफ़ी ज़रूर मांग लें ताकि वो रुष्ट ना हो। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं उपाय की, क्या उपाय आपको करना है। दोस्तों, आपको एक चौमुखी दिया लेना है और चौमुखी दिए में आपको चार बाती लगानी है और चार बाती लगाने के बाद उसमें सरसों का तेल डालना है और जड़ को छूते हुए अपनी मनोकामना बोलनी है, जो भी आपकी मनोकामना हो, और वो दिया वहाँ पर लगा कर आना है और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करनी है, जो भी आपकी मनोकामना हो। कहते हैं बहुत ही जल्दी माँ लक्ष्मी सुनती हैं, क्योंकि इस दिन माँ लक्ष्मी का वास वहीं होता है। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा।